नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं vijay. बच्चों आज हमारा envelope and evolute, envelope and kendraj का लेक्चर है। आइए आज की क्लास की शुरुआत करें। देखें प्यारे बच्चों आपको क्या मिलता है। चलिए क्लास की शुरुआत करें। देखें, ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हमें दिया है सरल रेखाओं के कुल x cos alpha plus y sine alpha is equal L sine alpha cos alpha का अनुवालोप ज्ञात कीजिए जहां अल्फा प्राचल है। तो सबसे पहले हम इस समीकरण को राइट करेंगे, x cos alpha y sine alpha is equal L sine alpha और ये हो गया कॉस अल्फा। इसको क्या करो, डिवाइड कर दो। समीकरण एक को साइन अल्फा कॉस अल्फा से भाग देंगे, तो साइन अल्फा कॉस अल्फा से भाग दीजिए तो कैंसिल होगा, तो x upon cos alpha, sorry x upon sine alpha, तो साइन को उल्टा क्या होता है, कोसेक अल्फा। यहां पर आ जाएगा कितना, साइन कैंसिल होगा तो कॉस का हो जाएगा सेक अल्फा। अब हम अल्फा के सापेक्ष अवकलन करेंगे, यही तो जानते हैं। समीकरण दो का अल्फा के सापेक्ष अवकलन करने पर, आंशिक अवकलन है समझो, आंशिक अवकलन करने पर, चलिए देखिए प्यारे बच्चों, x कोसेक अल्फा का क्या होता है, minus cosec alpha cot alpha, y sec alpha का होता है sec alpha tan alpha is equal क्या होता है, एल का जीरो। तो हमें क्या मिला, ये देखो माइनस है तो ट्रांसफर कीजिएगा, तो cosec alpha cot alpha is equal y sec alpha tan alpha. चलो अब इसको सॉल्व करते हैं प्यारे बच्चों। क्या कीजिएगा, ये देखिए एक साइड ले आते हैं, x upon y sec alpha tan alpha upon cosec alpha cot alpha. ये काट का उल्टा टेन होगा तो हम ऊपर ले जाएंगे, इसको क्या करेंगे, ये कोसेक का साइन जाएगा ऊपर और सेक, सेक का कास आएगा नीचे और काट का टेन, तो टेन स्क्वायर अल्फा हो गया और ये भी टेन हो गया।
टेन अल्फा और ये हो गया टेन स्क्वायर अल्फा, तो इसका मतलब हुआ एक्स अपान वाई, ये आ गया प्यारे बच्चों टेन क्यूब अल्फा। अब यहां पर हम टेन अल्फा की बात करें तो x power one by three upon y power one by three. अब देखिए, या तो हम इसको एलिमिनेट करने के लिए कोसेक सेक का काम माने मान निकालें या फिर समीकरण एक में रखने के लिए साइन कास का मान निकालें। तो आइए अब इसी को हम देखते हैं आगे। देखिए टेन अल्फा है x power one by three y power one by three, तो समझिए ये होता है लंब बटे आधार होता है ना। ये देखिए कैसे ज्ञात कर रहे हैं। तो हम लंब बटे आधार है तो लंब हमारे पास कितना है, ये देखिएगा लंब है x power one by three, आधार है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगाइएगा। तो पाइथागोरस थ्योरम से यदि हम देखो इसका वर्ग इसका वर्ग करेंगे तो x power two by three plus कितना आएगा y power two by three. Pythagoras theorem ये नाइन्टी डिग्री है, ठीक है। अब इसके हिसाब से यदि हम निकालें अल्फा को तो यहां पर देखो साइन अल्फा क्या निकलेगा, लंब बटे कर्ण, तो x power one by three upon ये आ जाएगा, स्क्वायर किए हैं तो x power two by three plus y power two by three आया। इसके बाद देखिए कास अल्फा का वैल्यू निकालिए तो ये आ जाएगा प्यारे बच्चों y power one by three upon x power two by three plus y power two by three, ठीक। अब क्या कीजिएगा, साइन अल्फा कास अल्फा का मान समीकरण एक में रख दो। चलो साइन अल्फा कास अल्फा व कास अल्फा का मान समीकरण एक में रखने पर रखो। तो हमारे पास देखिए L sorry x cos alpha है तो कास का y power one by three upon x power two by three plus y power two by three plus y, इसका आएगा x power one by three upon root x power two by three plus y power two by three. समझ में आ रहा है प्यारे बच्चों? एल और साइन अल्फा कास अल्फा तो x power one by three upon root x power two by three plus y power two by three into y power one by three upon क्या कीजिएगा root x power two by three plus y power two by three. ये आ गया, सबका वैल्यू रख रही है हमने। अब एक काम करते हैं, यहां से हम x power one by three और y power one by three common निकालते हैं। ये देखो एलसीएम में तो आएगा ही, इन दोनों में देखो यदि x power one by three common निकालोगे तो टू बाई थ्री बचेगा और यहां पर बचेगा y power two by three upon, ये एलसीएम मैंने लिया है, डायरेक्ट लिख दिया है प्यारे बच्चों, ये देखो कैसे आया, समझ में आया? ये y power one by three यहां से निकल गया, और x से x का मान कितना है, यदि आप वन से कितना निकाल रहे हो, वन बाई थ्री बाहर निकाल रहे हो, तो one minus one by three होगा, तो बचेगा कितना, टू बाई थ्री बचेगा कि नहीं बचेगा? तो इसीलिए मैंने यहां पर x power two by three, y से निकाला y वन बाई थ्री, तो y power two by three बचेगा, आएगा ना, बिल्कुल आएगा। अब ये देखिएगा L x power one by three y power one by three upon root x power two by three y power two by three into x power two by three y power two by three, ये आ गया। अब इनमें से जो कैंसिल होता है, है ना, उसको क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे प्यारे बच्चों। कौन कौन सा कैंसिल हो रहा है देखिएगा, तो ये, ये कैंसिल हो गया इससे, ये कैंसिल हो गया इससे, एक इससे कैंसिल, अब एक बचा। तो हमारे पास ये जो है इधर आएगा तो x power two by three y power two by three और इनटू में आएगा y power two by three is equal L. अब इस पूरे को यदि देखो यहां पर कुछ नहीं, मतलब वन बाई टू है पावर में, रूट है तो one by two plus one three by two, तो हम टोटल को लिख सकते हैं, ये देखिए टोटल को लिख सकते हैं ये three by two is equal कितना एल। ये देखो ये one by one by two है, रूट है मतलब क्या है वन बाई टू, तो one by two plus one कितना होगा, थ्री बाई टू होगा ना। अब इस थ्री बाई टू को उधर ले जाइएगा तो ये अन्वालोप प्राप्त हो गया। अब इसका ज्यामिति क्या है भाई, जो एक क्या है, स्ट्राइड है। ठीक आया बच्चों समझ में? बस इसी ढंग से काम करना है।